फ्रेश दूध और सब्जी के लिए अब घंटों इंतजार नहीं। बिग ब्लिस पर ऑर्डर करें और 10 मिनट में पाएं अपने घर फ्रेश दूध और सब्जी। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।
मध्य प्रदेश में गेहूं के बम्पर उत्पादन को देखते हुए राज्य सरकार ने एक्सपोर्ट करने का फैसला किया है। इसके लिए एक्सपोर्टर्स को हर संभव सुविधा देने की कोशिश की जाएगी। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इसी कड़ी में गुरुवार को एक्सपोर्ट होने वाले गेहूं पर मंडी टैक्स नहीं लेने और एक्सपोर्टर्स को ग्रेडिंग व सॉर्टिंग पर होने वाले खर्च का भुगतान करने का फैसला लिया है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने बुधवार को दिल्ली में उद्योग एवं वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल और राज्य मंत्री साध्वी निरंजन ज्योति की मौजूदगी में एक्सपोर्टर्स से बातचीत की। इसके बाद मुख्यमंत्री ने कहा कि मध्य प्रदेश गेहूं उत्पादन का केंद्र बन चुका है। 2 वर्षों में राज्य सरकार ने 1.29 करोड़ मैट्रिक टन गेहूं की खरीदी की है। मध्य प्रदेश के शरबती गेहूं को गोल्डन ग्रेन कहा जाता है। एमपी वीट के नाम से इसकी पूरे देश में साख है। कई कंपनियां आटा बनाकर बेचती हैं तो उसे भी एमपी वीट के नाम से बेचा जाता है। हमारे पास गेहूं के भंडार भरे पड़े हैं। अगली फसल भी जबरदस्त आ रही है। बम्पर फसल की वजह से गेहूं हमारे लिए समस्या बन जाता था, पर अब गेहूं मध्य प्रदेश की ताकत बनेगा। मुख्यमंत्री का कहना है कि हम दुनिया भर में गेहूं को एक्सपोर्ट करेंगे। इसके लिए निर्यातकों से बातचीत भी जारी है। उनकी समस्याओं को जानने और उन्हें दूर करने की कोशिश की जा रही है। मुख्यमंत्री ने कहा कि मध्य प्रदेश में एक लाइसेंस पर कोई भी कंपनी या व्यापारी कहीं से भी गेहूं खरीद सकेगा, वह चाहे मंडी से खरीदे या मंडी के बाहर से। वह किसान के घर या खेत से भी खरीदारी कर सकता है। मंडी में बिकने वाले गेहूं की वैरायटी और ग्रेड का भी उल्लेख होता है। मुख्यमंत्री ने कहा कि हमने तय किया है कि मंडी में नीलामी की प्रक्रिया और ऑनलाइन अनुज्ञा का लाभ निर्यातक स्वयं या अपने किसी स्थानीय व्यापारी के पंजीयन से ले सकते हैं। सीएम शिवराज सिंह चौहान का कहना है कि फसल के वैल्यू एडिशन और क्वालिटी सर्टिफिकेशन के लिए मुख्य मंडियों में इंफ्रास्ट्रक्चर और लैब उपलब्ध कराई जाएगी। प्रमुख मंडियों में एक्सपोर्टर्स को अधोसंरचना के लिए जमीन की आवश्यकता होने पर रियायती दरों पर जमीन देंगे। मध्य प्रदेश में किसानों से गेहूं खरीदने पर ग्रेडिंग व सॉर्टिंग करनी पड़ी तो उसके खर्च का भुगतान भी एक्सपोर्टर्स को किया ही जाएगा। निर्धारित किस्म, ग्रेड और गुणवत्ता वाली फसल के भंडारण और प्रमाणीकरण के लिए पेशेवर और प्रतिष्ठित एजेंसियों से अनुबंध कर निर्यात के लिए अस्थायी व्यवस्था भी बनाई जाएगी।
सीएम ने कहा कि रेलवे के रैक मिलने में दिक्कत होती थी। रेलवे बोर्ड के अधिकारियों ने बैठक के दौरान रैक की कमी नहीं होने देने का आश्वासन दिया है। साथ ही पोर्ट्स पर भी गेहूं रखने की जगह मिलेगी। निर्यातक किसी भी पोर्ट से निर्यात कर सकेंगे। इन फैसलों से मध्य प्रदेश के गेहूं का निर्यात तेजी से बढ़ने की उम्मीद की जा रही है, जिसका फायदा सभी किसानों को मिलेगा। Bureau report, Market Times TV.
Corona के इस दौर में आपको नहीं जाना बाहर, बिग ब्लिस पहुंचाएगा सारा सामान आपके घर 10 मिनट के अंदर। तुरंत डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप, खुशियों की अपनी दुकान।